सो फाइनली आ चुका है साल का दूसरा portal यानी 222 portal. जी हाँ गाइज, आप सभी वेट करते हो portal का, न्यू मून का, फुल मून का। क्यों? ताकि आप सभी अपनी विश को इंस्टेंट मैनिफेस्ट कर पाओ। और अगर हम बात करें portal की तो portal बहुत ऑस्पिशियस डे होता है, बहुत ही मिरेकुलस डे होता है। इस दिन को ना आप यूनिवर्स से जो भी मांगते हैं ना वो तुरंत से आपको मिलता है, क्योंकि इस दिन सारी एनर्जीज अलाइन होती हैं, ठीक है। इसलिए इस दिन को किसी भी कीमत में जाने नहीं देना है, अपनी विश के ऊपर ज़रूर से काम करना है और बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करना होता है। सबसे पहले तो अपने घर की थोड़ी साफ़ सफाई ज़रूर से कर लें एंड अपने ऑरा, अपनी बॉडी की क्लिनजिंग कर लें। Then आपको पूरे दिन में कभी भी मैं जो टेक्निक बता रही हूँ वो फॉलो करना है। बस टू टाइम टेक्निक है, एक दिन में दो ही बार करना है और दो बार करने के साथ साथ आपकी विश मैनिफेस्ट हो जाएगी। सो हेलो ब्यूटीफुल सोल, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुद का ध्यान रख रहे हैं, आपने अपने विश के लिए बहुत सारी प्यारी प्यारी टेक्निक को फॉलो कर रहे हैं एंड अपनी अपनी सोल पर्पस की ओर आगे बढ़ रहे हैं, सेल्फ लव कर रहे हैं और दूसरों से भी ढेरों सारा प्यार कर रहे हैं। आज की ये वीडियो आप सभी को पता है कि कितनी ज़्यादा खास है, क्योंकि आ चुका है 222 portal और इस portal पे हम बहुत ही प्यारी सी एक टेक्निक करने वाले हैं जिसके ज़रिए हमारी कोई भी इच्छा हो जो बहुत टाइम से पूरी नहीं हो पा रही थी, वो इच्छा 2-2 portal को ज़रूर से मैनिफेस्ट होगी। एक और बहुत ज़्यादा खास बात है और वो ये है कि हर महीने में ही portal आते हैं, लेकिन साल का 3 महीना बहुत ज़्यादा ऑस्पिशियस होता है, बहुत ज़्यादा खास होता है, क्योंकि उस महीने में हमें दो दो portal मिलते हैं। 11वां महीना है जिसमें हमें 2 portal मिलते हैं, पहला महीना है जिसमें हमें 2 portal मिलते हैं, दूसरा महीना है जिसमें हमें 2 portal मिलते हैं। अब 2 portal कैसे मिलते हैं, तो आपको 2 फरवरी को पहला portal मिलेगा एंड 22 फरवरी को दूसरा वाला portal मिलेगा। तो है ना बहुत ही ज़्यादा मिरेकुलस महीना। तो चलिए शुरू करते हैं और जान लेते हैं कि वो कौन सी टेक्निक है जिसे आपको 2-2 portal वाले दिन फॉलो करना है और अपनी किसी भी विश के लिए करना है। तो अगर आपके पास ऑरेंज कलर का पेन है तो आप उस पेन से कर सकते हैं इस मैनिफेस्टेशन को। अगर नहीं है तो उस सिचुएशन में आप रेड या ब्लू कलर के पेन से भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि मतलब मनी के लिए या ग्रोथ के लिए करना चाहते हैं तो वो बहुत जल्दी आप मैनिफेस्ट करें, तो आप ग्रीन कलर का पेन यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आपका रिलेशनशिप सही हो जाए किसी के भी साथ, तो आप रेड कलर का पेन यूज़ करेंगे। एंड आप चाहते हैं कि आपके जो भी डिज़ायर्स हैं वो इंस्टेंट पूरी हो जाए तो आप ऑरेंज कलर का पेन यूज़ करेंगे। एंड आपके पास कोई भी कलर का पेन अवेलेबल नहीं है ब्लू कलर के अलावा, तो आप ब्लू कलर के पेन से कर सकते हैं। लेकिन आपको ब्लैक कलर पूरी तरह से अवॉइड करना है।
आप बात कर लेते हैं कि आपको कॉपी कौन सी लेनी है। आप हिंदी की कॉपी ले सकते हैं, मतलब जो लाइन वाली कॉपी होती है वो भी ले सकते हैं और जो प्लेन वाली होती है वो भी ले सकते हैं। आप न्यू कॉपी या न्यू डायरी भी ले सकते हैं और जो यूज़ किया हुआ है वो भी ले सकते हैं। ऐसा कोई रूल रेगुलेशन नहीं है कि आपको बिल्कुल नई की नई चमचमाती डायरी ही चाहिए। आप पहले से जिस डायरी में बहुत सारी टेक्निक, बहुत सारे मैनिफेस्टेशन डन कर चुके हो, उसमें भी इसे कर सकते हो। बस एक ही चीज़ का ध्यान रखना है कि ब्लैक कलर बिल्कुल नहीं चलेगा तो नहीं चलेगा, अन्यथा आपकी जो मैनिफेस्टेशन है वो कभी पूरी नहीं होगी। अब आपको वो टेक्निक करनी है जो मैं बताने जा रही हूँ। बताने से पहले ये बता दूँ कि वैसे मैं टू टाइम करने के लिए बता रही हूँ, ठीक है, लेकिन आपको जितने देर के लिए टाइम मिले इस मैनिफेस्टेशन को डन करने के लिए उस उतने देर में ही, सपोज़ आपको एक घंटा का समय मिलता है तो आप एक घंटे में ही दस मिनट इस टेक्निक को करेंगे, फिर लास्ट में दस मिनट दूसरी वाली बार कर लेंगे। ऐसे आप टू टाइम कर भी लेंगे और आपका मैनिफेस्टेशन डन भी हो जाएगा और आप सही तरीके से फॉलो भी कर पाएंगे। लेकिन आपके पास टाइम है, आप अपने घर में हैं, आराम से हैं, तो आप मॉर्निंग में एक बार कीजिएगा, एक बार नाइट में कर लीजिएगा, बस हो गया। वैसे आपको जितना समय मिले, जिस हिसाब से आपकी लाइफस्टाइल है, आप कर सकते हो। ध्यान यही रखना है कि आपको दो बार करना ही करना है एक ही दिन के अंदर। तो आपको 2 फरवरी को क्या करना है, हाँ 2 फरवरी के साथ साथ आप सेम यही टेक्निक 22 फरवरी को भी फॉलो कर सकते हैं। वैसे उस दिन भी नई वाली टेक्निक आएगी, इसलिए don't worry, इस टेक्निक को ज़रूर से फॉलो करना है 2 फरवरी को। तो आपने कॉपी पेन ले लिया, आपने अफर्मेशन बनाई, पॉजिटिव अफर्मेशन प्रेजेंट्स में, जैसे आपको अपना रिलेशनशिप सही करना है या आप लव मैरिज करना चाहते हो तो आप सिंपल सा लिखोगे thank you universe, हमारी लव मैरिज बहुत ही अच्छे से सबकी सहमति से हो गई है। मतलब जो भी अफर्मेशन लिखोगे ग्रेटिट्यूड के साथ लिखना है, कितनी बार लिखना है, इम्पॉर्टेंट यही है क्योंकि 222 portal है, इसलिए आप अपने अफर्मेशन को 22 टाइम्स लिखेंगे यानी 22 बार लिखेंगे। इसलिए अगर आपको समझ नहीं आ रहा है, लिखते लिखते आपको लगता है आप भूल जाओगे, तो सबसे पहले काउंटिंग कर लो, ऐसे लाइन बाय लाइन एक एक लाइन बीच करके करना, ताकि अगर थोड़ी सी लंबी भी हो जाए आपकी अफर्मेशन तो दो लाइन में तो अट ही जाएगी। इसलिए काउंटिंग पहले लिखना, फिर आप अपनी अफर्मेशन लिखना। 22 बार पहली बार में लिखना है एंड फिर आपको सेकेंड टाइम रात में सोने से पहले एक बार कर लेना है, 22 बार ही। और करने के बाद जैसे आपने मॉर्निंग में करा, फिर आपको लास्ट में थोड़ी देर इसे फील भी करना होगा। लिखते लिखते भी आपको फील करते रहना है, जो मैं लिख रहा हूँ या लिख रही हूँ ये हो चुका है, I am very happy. तो इस तरह से करके शाम को भी करना है, then आपको सो जाना है।
अब आप चाहें तो मॉर्निंग में इसे डिस्पोज कर सकते हैं, आप चाहें तो इसे रख सकते हैं, क्योंकि इसका काम हो चुका है। अगर आप डिस्पोज कर रहे हैं तो आपको क्या करना है, एक प्लेट के अंदर इसे अच्छे से जला देना है और इसका जो राख बचता है उसे आपको यूनिवर्स की तरफ फूंक मार के उड़ा देना है और फील करना है कि जैसे ही ये यूनिवर्स में मिला वैसे ही आपकी जो विश है मैनिफेस्ट होके वापस आ गई है। और उसके बाद आपको भूल जाना है, कुछ नहीं सोचना है आपने क्या किया, कैसे किया, कुछ भी नहीं। और देखिए कैसे आपकी विश तुरंत मैनिफेस्ट हो जाती है। बात करें उन लोगों की जिन्हें पता है, अब मान लीजिए आपका मैरिज होना है तो आपको पता है कि आपकी मैरिज जो है वो 2 महीना 4 महीने बाद ही होगी, तो वो उसी टाइम पे होगी, लेकिन फिक्स क्या होगा कि आपकी मैरिज ज़रूर से होगी। ये टेक्निक यही आपको मैनिफेस्ट करके देगा कि आपकी जो विश है ज़रूर पूरी होगी। टाइम आपको अगर पता है कि इतना टाइम बाद ही होना है, फिर भी अगर आप जॉब के लिए कर रहे हो, गवर्नमेंट जॉब के लिए कर रहे हो, तो उसमें भी थोड़ा सा समय लगता है, लेकिन ये आपकी जॉब को मैनिफेस्ट कर देगा ज़रूर से। आप जब भी जाओगे, जब भी एग्ज़ाम दोगे तो आपका जो रिज़ल्ट है वो पॉजिटिव आएगा। इस तरह से आप अपनी किसी भी विश के लिए इस टेक्निक को फॉलो कर सकते हैं। क्योंकि साल का दूसरा portal है इसलिए आप इस मैनिफेस्टेशन को या तो 2 फरवरी को करेंगे या फिर 22 फरवरी को कर सकते हैं। I hope कि आप सभी के समझ में आया है मैंने किस तरह से टेक्निक करने के लिए बताया, आप सभी करने वाले हैं। एंड अगर आप सभी का क्वेश्चन ये है कि क्या हम पीरियड्स में कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, कोई ऐसा रूल रेगुलेशन नहीं है, बिना नहाए भी कर सकते हैं। अब मैं क्या बताऊं आप सभी को, बस करिए और फुल इंटेंशन के साथ, पॉजिटिव इंटेंशन के साथ कि आपकी जो इच्छा है ना वो सच में पूरी हो जाए। आप लोग दिमाग में इतना सारा टेंशन भरे रहते हैं और फिर टेक्निक करते हैं, इसीलिए आपकी जो विश है नहीं मैनिफेस्ट होती है। तो पूरी पॉजिटिविटी के साथ इस टेक्निक को फॉलो कीजिए और जो भी रिजल्ट्स आता है प्लीज़ मेरे साथ शेयर कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी इस चैनल पर बहुत सारी वीडियो हैं एंजल नंबर की, डिवाइन कोड की, मतलब एंजल नंबर की, एंड बहुत सारे lawofatraction technique, mantras, तो जाइए चेकआउट कीजिए और अपने विश को फुलफिल कीजिए। एंड मुझसे पर्सनली कनेक्ट होने के लिए मेरी इंस्टाग्राम आईडी है Sky Wings 222, वहाँ फॉलो ज़रूर से कर लीजिएगा। God bless you and thanks for watching. Bye.